अब थोड़ा सा सांसद को लेकर बातचीत कर लेते हैं। तीन प्रत्याशी जो अभी ये मैदान में, Congress से, बीजेपी से और एक निर्दलीय आपके, तो इन तीनों में से अगर मैं बात करूं महारानी जी को लेके, तो भाई उनको लेके क्या राय है आप लोगों की? अगर पिछले पांच साल की बात करें, टिहरी से आप, आप हैं, आप बताएं।
देखिए, टिहरी Loksabha मतलब क्षेत्र से होने के नाते जो है मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जैसे मैंने आपको बताया था कि मैं वहाँ उस टेंट के अंदर गया था और वहाँ पर जो है मतलब चूल्हा इस तरह से जाते वो काम नहीं करता था। और आज वो संसद जिसको युवा नहीं जानते, आज वो संसद जो कहती है कि मैं आने वाले समय में अपनी बेटी को टिकट दिलाऊंगी या जो भी करूंगी, जो उनके शब्द थे अभी मैंने कुछ समय पहले सुने थे, और वही जो आज अपनी सांसद निधि खर्च से जो है अपनी जो है दी हुई रकम जो खर्च नहीं कर पाई, तो उसके लिए आप बताइए कि कहाँ तक उचित है कि हम उनको वोट दें आगे। और जिस तरह से मैं बॉबी पंवार का समर्थन कर रहा हूँ, हमारा पूरा परिवार बॉबी पंवार का समर्थन कर रहा है, मैं हर एक बूथ बस्ता सजाऊंगा ठीक उसी तरह से जिस तरह से लोग पाक महीने में अल्लाह को याद।
Bobby Panwar को क्यों समर्थन कर रहे हैं, क्या कारण है?
देखिए, वो व्यक्ति जो है जौनसार से रह रहे हैं Dehradun में डेढ़ साल से। मैंने उनके टेंट में पर्सनली visit करा था और उनकी कैबिनेट का इंटरव्यू भी लिया था। मैं थोड़ा बहुत भी न्यूज़ चैनल चलाता हूँ और अपने साथ था, मतलब भैया के साथ, तो मैं वहाँ गया था और मैंने उनकी मतलब एक तरीके से आंतरिक भावना को समझा था। और आज जो युवा उनके साथ खड़ा है वो बताता है कि उनका दर्द क्या है। उनका आप मैनिफेस्टो पढ़िए, मैं आपको जरूर भेजूंगा। उसमें भू कानून, अंकिता हत्याकांड और अन्य ऐसे मुद्दे हैं जो Uttarakhand के लिए जरूरी है। Uttarakhand के लिए अगर मैं बात करूं कि भू कानून की बात, तो भू कानून तो तब से लागू होना चाहिए था कि जब से राज्य बना था। लेकिन ये है कि हाँ, कोशिश करेंगे कि अगर बॉबी पंवार जी जीते तो हमारी जो है आवाज जो है सांसद तक पहुंचेगी।
ठीक है, आप बताइए, सांसद के कामकाज को लेकर हम पूछ रहे हैं, तो पिछले पांच सालों में आपको लगा है कि जो माला राजलक्ष्मी शाह है, आ, कुछ उन्होंने काम किया है या मतलब कुछ ऐसी चीजें जो आपको लगती है कि उन्हें करनी चाहिए थी?
जी, मैं नहीं बोल सकता इस पर, मेरी Loksabha.
देखिए, टिहरी Loksabha क्षेत्र की बात करें तो ज़्यादा से ज़्यादा मुझे लगता है कि मैंने visit किया है तो कहीं पे भी मुझे नहीं लगता कि एक, एक दो सड़क रह गई हो, बाकी सारी जो सड़कें हैं पहाड़ की हमारे पूरी तरह से अच्छी व्यवस्था, प्रधानमंत्री सड़क योजना हो या फिर सांसद निधि से हो, पूरी तरह से अच्छी व्यवस्था है पहाड़ों पर। और बहुत सारी टूरिज्म की बहुत सारी फैकल्टी हुई है जो Uttarakhand का एक मेन सोर्स है इकोनॉमी का, और बहुत सारी चीज़ें हैं।
ठीक है, आप लोगों से पूछना चाहूँ, ऊपर थोड़ा सा आप लोग बताइए, आप लोग किससे वोट करना पसंद करेंगे, बीजेपी, Congress या निर्दलीय कैंडिडेट को, और क्यों?
जी, मैं बिल्कुल भाजपा सरकार को वोट करना चाहूंगा और मैं अपने भाई आयुष की बात का एक जवाब देना चाहूंगा। आयुष तब से बात कर रहे हैं बॉबी पंवार के बारे में, तो मैं आज से एक डेढ़ साल पहले की बात आपसे करना चाहूंगा। आपने अखबारों में भी पढ़ा होगा, जब परेड ग्राउंड के गांधी पार्क के बाहर बॉबी पंवार अपने समर्थकों के साथ किसी धरने को लेकर बैठे थे तो पुलिस वालों पर उस समय पथराव किया गया, ईंटें फेंकी गई। तो बॉबी पंवार Uttarakhand के युवाओं को किस ओर ले जाना चाह रहे हैं? या तो वो उन्हें पत्थरबाज बनाना चाह रहे हैं, या वो Dehradun को जो पुराना कश्मीर था भाजपा की सरकार से पहले, या वो इस Uttarakhand को भी कश्मीर बनाना चाह रहे थे। तो बॉबी पंवार को मैं बिल्कुल वोट नहीं देना चाहूंगा। भाजपा की सरकार को मैं इसलिए वोट देना चाहूंगा, भाजपा की नीतियों की बात करेंगे तो भाजपा, आप सड़कों की बात करिए, आप आयुष्मान योजना की बात करिए, गरीब आदमी, एक गरीब परिवार जिसको पहले कोई बीमारी लग जाती थी तो वो एक पैसे के कारण अपनी घर पे ही मृत्यु हो जाती थी, परंतु आज आयुष्मान योजना, इसमें पांच लाख तक का आप किसी भी अस्पताल में जाके मुफ्त इलाज करा सकते हैं। आप जनधन योजना की बात करिए, आज जो हमारे फार्मर हैं, जो आज जगह जगह पर हमारे गांव में फार्मर हैं जो बेचारे पहले आत्महत्या कर रहे थे, आज उनके खातों में पैसे आते हैं। ऐसी प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना की बात करिए, आप हमारे डीएवी कॉलेज से एक किलोमीटर की दूरी पे एक इंस्टीट्यूट है, आईएलएफएस इंस्टीट्यूट है, वहां पे हर महीने तीस से पैंतीस बच्चों को फ्री कोचिंग कराई जाती है। आपको मैं उस इंस्टीट्यूट में visit तक करा दूंगा जिसमें प्रधानमंत्री कौशल विकास के योजना के अंडर आपको फ्री कोचिंग कराई जाएगी, उसके बाद आप लोगों को जॉब भी दिलाई जाएगी। तो ऐसी बहुत सारी योजनाएं भाजपा सरकार द्वारा जो लाई गई हैं। आप
बीजेपी को करेंगे। आती हूँ आपके पास वापस, आप बताइए थोड़ा सा, आप किससे वोट करेंगे और किन मुद्दों पर करेंगे?
मैं अपना वोट भाजपा करूंगा क्योंकि Uttarakhand में आप मेरा मेन जो मेन टॉपिक ये है कि Uttarakhand में अवैध मजारें जितनी भी थी वो धामी सरकार ने पूरी टुटवा दी हैं, तब मेरा वोट बीजेपी को है।
हाँ,
परिवारवाद की बात कर रहे थे, Congress से ज्यादा किसमें परिवारवाद है? Congress मतलब हमारी जो बीजेपी सरकार है वो कहीं से कहीं तक परिवारवाद नहीं है। आपको लगता है कहीं Uttarakhand में किसी परिवारवाद को टिकट दिया गया हो? नहीं दिया गया ना। जो क्षेत्र में है, जो काम कर रहा है क्षेत्र के लिए, उसको ही बीजेपी टिकट देती। बीजेपी परिवारवाद को बढ़ावा नहीं देती। बाकी जितनी भी अदर पार्टियां हैं सब अपने अपने परिवारवाद को बढ़ावा देती हैं। चाहे आप राष्ट्रीय स्तर पे Congress को ले लो, समाजवादी पार्टी को ले लो, बहुत सारी पार्टियां, टीएमसी को ले लो, सब अपने अपने परिवारवाद के चक्कर में है। लेकिन बीजेपी एक ऐसी पार्टी है जो राष्ट्र को लेकर
आते हैं आपके पास, आप कह रहे हैं राष्ट्र को लेकर चलते हैं, ठीक है, आप बताइए कुछ कह रहे हैं।
देखिए, मैं आपसे कहना चाहता हूँ कि अभी भैया ने जो बोला, अगर केंद्र की बात करी जाती है तो मैं पूर्ण रूप से भारतीय जनता पार्टी का समर्थन करता हूं, मगर यहाँ पर टिहरी Loksabha सीट की बात हो रही थी और सांसद माला राज्य लक्ष्मी शाह की बात हो रही थी। मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कि उन्होंने क्या करा, आप ये बताइए।
जो हमारी केंद्र सरकार की योजना है, सारी योजनाएं टिहरी वासियों को मिली हैं। ऐसी कोई योजना नहीं है जो जिससे टिहरी हमारे Loksabha के जो लोग हैं वो वंचित रहे हो, चाहे वो किसान सम्मान निधि योजना हो, चाहे वो कौशल विकास योजना हो, चाहे वो स्वास्थ्य की कोई भी योजना हो, चाहे वो राज्य की सड़कें हो, चाहे वो राज्य टिहरी Loksabha के पर्यटन स्थल हो, कोई भी हो, टिहरी लेक हो, कोई भी हो, मतलब जिस पर्यटन क्षेत्र में है सबको बढ़ावा मिला।